हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में BA program 3rd semester का major history का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं। ये जो आपका टॉपिक है ये है major cultural transformation in early modern Europe. ठीक है, मतलब कि जो मॉडर्न यूरोप था उसमें जो भी ट्रांसफॉर्मेशन हुआ था अर्ली टाइम में, ठीक है, मिडिवल टाइम में, वो सब हम पढ़ेंगे इसमें। तो कौन-कौन से मेजर कल्चरल चेंजेस थे जो कि यूरोप ने फेस किए मिडिवल टाइम में, तो कौन-कौन से थे वो। पहला चेंज था रेनेसा, रेनेसा आ गया था। ठीक है, रेनेसा का टाइम पीरियड फोर्टीन सेंचुरी से सेवनटीन सेंचुरी माना जाता है। ठीक है, इस दौरान क्या हुआ, क्लासिकल आर्ट, लिटरेचर, लर्निंग ये सब डेवलप हुआ। आर्किटेक्चर के फील्ड में भी बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ। ठीक है, अब लोग जो थे उन्होंने ह्यूमनिस्टिक अप्रोच अपना ली थी। ठीक है, अब लोगों का जो फोकस था वो मेनली किस पर हो गया था, नॉलेज के ऊपर हो गया था कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज गेन करनी है। इसके अलावा जो लोग पहले बहुत ज़्यादा सुपरस्टिशियस थे उन्होंने अब डिसाइड किया कि अब वो और ज़्यादा सुपरस्टिशियस नहीं बनेंगे। ठीक है, एंड वो मेनली फोकस करेंगे इंडिविजुअल अचीवमेंट पर, इस बात पर फोकस करेंगे कि इंडिविजुअल ज़्यादा से ज़्यादा अचीव कर पाए अपनी लाइफ में। सेकंड जो मेजर कल्चरल चेंज था वो था रिफॉर्मेशन हो गया। रिफॉर्मेशन यानी कि धर्म सुधार। ठीक है, इसमें क्या था, जो सबसे फेमस एंड सबसे इम्पोर्टेंट रिफॉर्मर्स हैं, धर्म सुधारक है, वो है Martin Luther and John Calvin. ठीक है, इन्होंने क्या किया, धर्म में सुधार की मांग की। इनकी जो डिमांड थी रिलीजियस रिफॉर्मेशन की, उससे रिलीजन में काफ़ी ज़्यादा उथल-पुथल हो गई, अपहेवल हो गया। ठीक है, the fragmentation of Catholic church, मतलब कि कैथोलिक चर्च जो थी वो अब क्या हो गई, फ्रैगमेंट हो गई। ठीक है, मतलब कि दो पार्ट्स में डिवाइड हो गई, प्रोटेस्टेंट एंड कैथोलिक। ठीक है, कैथोलिक चर्च के बारे में आप जानते हैं, कैथोलिक चर्च जो थी वो काफ़ी ज़्यादा ऑर्थोडॉक्स थी उस टाइम पर। ठीक है, लेकिन जब Martin Luther and John Calvin आए तो उन्होंने कहा कि इतने ज़्यादा ऑर्थोडॉक्स जो रूल्स है चर्च के वो हम अब नहीं मानेंगे। तो उस टाइम पर क्या हुआ, एक नए वर्ग का उदय हुआ, एक नए क्रिश्चियन वर्ग का उदय हुआ जो कि प्रोटेस्टेंट थे। ठीक है, प्रोटेस्टेंट जो था वो थोड़ा लीनियंट रिलीजन था, मतलब कि वो भी थे क्रिश्चियंस ही थे, लेकिन वो थोड़े लीनियंट थे, वो ज़्यादा ऑर्थोडॉक्स नहीं थे। ठीक है, उन्होंने अपने जो तरीके थे उसमें थोड़ा बदलाव किया। ठीक है, नेक्स्ट है साइंटिफिक रेवोल्यूशन। बहुत सारी साइंटिफिक थ्योरीज आई। ठीक है, सेवनटीन सेंचुरी में बहुत सारे थिंकर्स हुए जिन्होंने अलग-अलग थ्योरी दी, जैसे कोपरनिकस, गैलीलियो, न्यूटन। ठीक है, इन्होंने ट्रेडिशनल व्यूज़ जो थे वो चेंज कर दिए, साइंटिफिक व्यूज़ अब लोगों ने अपना लिए। ठीक है, advancement in astronomy, physics and scientific method. ये जो एस्ट्रोनॉमी एंड फिजिक्स थी इसमें काफ़ी ज़्यादा एडवांसमेंट हुई। ठीक है, मतलब कि इसमें काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट होता गया।
नेक्स्ट है इनलाइटनमेंट। अब लोग जो थे वो इनलाइटन हो गए, ठीक है, उनको पता चल गया कि चर्च जो है वो सारी बातें सच नहीं बोलता, कुछ बातें चर्च झूठ भी बोलता है, ठीक है। अब लोग जो थे उनके अंदर इतना ज्ञान आ गया कि अब उन्होंने कहा कि अब वो साइंस एंड इंडिविजुअल राइट्स में बिलीव करेंगे। पहले लोग काफ़ी ज़्यादा सुपरस्टिशियस होते थे, जो चर्च बोलता था वो एक्सेप्ट कर लेते थे, लेकिन अब लोगों ने कहा कि हम बेसिकली अपने खुद के राइट्स चाहते हैं। लोगों ने पहली बार अपने इंडिविजुअल राइट्स की डिमांड की, ठीक है। इस दौरान कुछ फिलोसोफर्स आए जैसे वोल्टेयर, रूसो, मोंटेस्क्यू, इनके नाम आपने सुने भी होंगे, ठीक है। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया पॉलिटिकल थॉट को, ठीक है। एंड uh, मतलब कि पॉलिटिक्स में इनका काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल माना जाता है, ठीक है। आ सकता है काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि उस टाइम पर पॉलिटिकल थिंकर्स कौन कौन से हुए, तो रूसो, मोंटेस्क्यू एंड वोल्टेयर, ठीक है। एंड इन्होंने सोसाइटी में भी काफ़ी रिफॉर्म्स किए, काफ़ी सुधार किए, ठीक है। नेक्स्ट जो चेंज था, major चेंज यूरोप में, वो था प्रिंटिंग प्रेस, ठीक है। प्रिंटिंग प्रेस आ गई। ये जितना भी हम चेंजेस पढ़ रहे हैं ये सारे मेनली रेनेसां के टाइम पीरियड के दौरान ही हुए थे, ठीक है। प्रिंटिंग प्रेस का इन्वेंशन हो गया फिफ्टीन सेंचुरी में। गुटेनबर्ग नाम का एक पर्सन था जो कि जर्मनी में रहता था, ठीक है। जोहान्स गुटेनबर्ग, उसने इन्वेंशन किया एक मशीन का, प्रिंटिंग प्रेस का, ठीक है, जिसने क्या किया, इंफॉर्मेशन के स्प्रेड को बढ़ा दिया, ठीक है, रेवोल्यूशनाइज कर दिया डिसेमिनेशन ऑफ इंफॉर्मेशन को, ठीक है। इसने बुक्स को काफ़ी ज़्यादा एक्सेसिबल बना दिया, मतलब कि अब जो लोगों की पहुंच थी बुक्स तक वो बढ़ गई, ठीक है। अब लोग आसानी से बुक्स को अप्रोच कर पा रहे थे। पहले क्या था, बुक्स हाथों से लिखी जाती थी तो महंगी होती थी, लेकिन अब बुक्स मशीनों से छपाई होने लग गई, बुक्स की भारी मात्रा में बुक्स छापी गई, तो उनकी जो प्राइस था, उनका जो रेट था वो कम कर दिया, ठीक है। प्राइस कम हो गया तो जो थर्ड एस्टेट के कॉमन पीपल थे वो भी अब अफोर्ड कर पा रहे थे बुक्स को ख़रीदना। लोगों ने खुद बुक्स खरीदी, खुद पढ़ना शुरू किया। देन उनको पता चला कि रियल में क्या लिखा हुआ है एंड चर्च उनको क्या बताता था, ठीक है। तो इससे जो आइडियाज़ थे उसका जो स्प्रेड था वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया, ठीक है। आइडियाज़ भी काफ़ी आइडियाज़ जो थे वो भी काफ़ी तेज़ी से फैलने लग गए, स्प्रेड होने लग गए, ठीक है। क्योंकि कोई व्यक्ति है वो अपने मन के विचारों को अब किताबों में लिख कर, मतलब कि छपवा कर दूसरे लोगों तक पहुंचा सकता था बहुत तेज़ी से, ठीक है। तो इससे spread of idea, spread of knowledge में काफ़ी ज़्यादा गति आई। नेक्स्ट है एक्सप्लोरेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, ठीक है। इसमें क्या था, बेसिकली ग्लोबलाइजेशन होना शुरू हो गया। अब ग्लोबलाइजेशन आज के लेवल पर जो होता है वैसा नहीं था, एक्सपोर्ट इम्पोर्ट उतना ज़्यादा उस टाइम पर नहीं था। उस टाइम पर मेनली क्या था, लोग जो थे वो ट्रेड के लिए एक जगह से दूसरी जगह पर जाते थे, तो क्या हुआ, कल्चरल आइडियाज़ एंड उनकी जो नॉलेज थी उसका भी एक्सचेंज हुआ, ठीक है। इसके अलावा उस टाइम पर बहुत सारे ऐसे ट्रैवलर्स हुए जिन्होंने सी रूट डिस्कवर किए, जैसे कोलंबस जिन्होंने अमेरिका का सी रूट डिस्कवर किया, अमेरिका में गए वो समुद्री रास्ते से। ऐसे वास्को डी गामा थे, पोर्टुगल से इंडिया आए समुद्री रास्ते की तरफ से, ठीक है। तो लोग जो थे ना सिर्फ उस टाइम पर उन्होंने ट्रेड करना शुरू किया, बल्कि समुद्री रास्तों की भी खोज अपनी बढ़ा दी, नए नए रास्ते खोजने शुरू कर दिए, ठीक है। इससे क्या हुआ, exchange of goods, ideas and cultural practices काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो गया। तो ये कुछ major चेंजेस थे जो कि उस टाइम पर हुए थे, ठीक है, यूरोप में। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी। ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस के लिए एंड हमसे जुड़े रहने के लिए, हमारी हर वीडियो के नोटिफिकेशन को टाइमली रिसीव करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you.